Education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। मेरे प्यारे बच्चों, आज हम इस वीडियो में Kerala High Court में ओएमआर गड़बड़ी के कारण दायर किए गए केस के बारे में चर्चा करेंगे। Supreme court में जो आज हियरिंग होनी है उसके बारे में बात करेंगे। साथ ही साथ ये भी चर्चा करेंगे कि Kerala High Court ने जो एनटीए को जांच के आदेश दिए हैं उनका असर NEET result पर कितना पड़ सकता है और इस पर डिसीजन कब तक आ सकता है। तो वीडियो शुरू करने से पहले बता दूं कि अगर आप counseling के बारे में जानकारी लेना चाहते हैं तो इसके बारे में मैंने बुक लिख दी है, आप इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन बॉक्स से डाउनलोड कर सकते हैं या फिर हमारी वेबसाइट www.chopraeducation.com से भी डाउनलोड कर सकते हैं। इसमें मैंने वो सारी जानकारी दे दी है जो आप जानना चाहते हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे Supreme court के केस के बारे में। तो उसकी हियरिंग आज है और ये कोर्ट नंबर फाइव में क्लास लिस्ट नंबर फाइव के सीरियल नंबर पाँच पर लगी है, यानी कि इसकी हियरिंग का टर्न इलेवन और ट्वेल्व ओ क्लॉक के नियर बाई आएगा और बेंच वही है जिन्होंने री NEET के रिगार्डिंग हियरिंग की थी और NEET के रिजल्ट के रिगार्डिंग आज फैसला आने की पूरी पूरी उम्मीद है और ये फैसला सभी 16 लाख स्टूडेंट के फेवर में आएगा, ऐसा हम मान रहे हैं। अब बात करते हैं ओएमआर की गड़बड़ी के कारण एक गर्ल्स कैंडिडेट ने Kerala High Court में याचिका दायर की थी कि उसकी ओएमआर सीट में जो पेरेंट्स का नाम लिखा है वो उसकी हैंडराइटिंग में नहीं है और उसका जो थंब इंप्रेशन है वो भी उसका नहीं है और उसका दावा है कि उसकी ओएमआर के साथ छेड़छाड़ की गई है। Kerala High Court ने एनटीए को इसके जांच के निर्देश दिए हैं और इसका सुधार करके, इसका सॉल्यूशन करके 8 नवंबर तक हाई कोर्ट में रिपोर्ट पेश करने को कहा है। अभी इसमें क्या हुआ है ये तो एनटीए की जांच के बाद ही मालूम चलेगा, लेकिन इससे NEET result अनाउंसमेंट पर कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा क्योंकि Kerala High Court ने जांच एनटीए पर ही छोड़ा है, रिजल्ट पर कोई स्टे नहीं लगाया है। मतलब साफ ये है कि अगर आज supreme court NEET result out करने के लिए डिसीजन देता है तो आज शाम से पहले पहले रिजल्ट आ जाएगा। तो बच्चों, लास्ट में वीडियो का सारांश यही निकलता है कि अगर आज Supreme court result निकालने का डिसीजन दे देता है तो रिजल्ट तुरंत ही आ जाएगा, लेकिन अगर हियरिंग के लिए नेक्स्ट डेट देता है तो रिजल्ट वन वीक और डिले हो सकता है। सब कुछ Supreme court की आज की हियरिंग पर डिपेंड करता है। ये ट्वेंटी वन जो NEET का admission होने हैं और जो 22 में फिर एग्जाम होनी है, इन सभी तथ्यों को देखते हुए ये संभावना लग रही है कि Supreme court आज ही डिसीजन 16 लाख स्टूडेंट के फेवर में दे देगा और NEET result तुरंत ही जारी हो जाएगा, ऐसा हम मान रहे हैं। तो जो भी होगा, जो भी डिसीजन होगा Supreme court का या फिर कोई नई अपडेट होगी, हम आपको तुरंत इन्फॉर्म कर देंगे। मिलते हैं नई अपडेट के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।